देखिए तो ये दसवें क्वेश्चन को पहले तो पहचाना जाए कि क्या वेरिएबल सेपरेबल हो सकता है, नहीं हो सकता है, क्योंकि खतरनाक तरीके से एक्स और वाई इतना मर्ज है कि नहीं निकल सकते बाहर। और डी एक्स ये वर्च कॉनकेव लेंस रखा है ना, इसलिए गायब हो गया। तो पहले तो आप डी एक्स निकालो, यहाँ पर डी वाई वाला टर्म लिखा रहने दो, तो e to power x upon y one minus x upon y, check कर लीजिएगा सही लिखा है, d y is equal to minus one plus e to power x upon y into d x. इस डी एक्स उधर ले आओ और डी वाई के साथ पूरा खानदान उधर ट्रांसफर कर दो, तो क्या आएगा, d y by d x is equal to minus one plus e to power x upon y upon क्या आएगा, e to power x upon y one minus x upon y. इसको हम फिलहाल क्या माने ले रहे हैं, अब इसको होमोजीनियस दिखाएंगे भी हम, है ना। इक्वेशन नंबर इसको टू डाल दो। होमोजीनियस दिखाने का तरीका क्या होता है, x is replaced by lambda x and y is replaced by lambda y. अगर लैम्डा गायब हो जाए और ये फंक्शन एज इट इज आपको मिल जाए तो ये होमोजीनियस हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से क्या मिलेगा, d y by d x is equal to minus one plus e to power lambda x upon lambda y, तो एक्स अपान वाई आएगा, upon lambda x upon lambda y, x upon y आएगा, one minus x upon y आएगा, तो वैल्यू दोबारा कैसे आ गई, एफ एक्स वाई आ गई। नहीं, अब लैम्डा पावर जीरो कहाँ लिख दें हम, कॉमन मिल रहा है कहीं पर नहीं, वो ठीक है, लैम्डा गायब हो गया, वो अंडरस्टूड है कि लैम्डा पावर जीरो आएगा, ठीक है। So it is homogeneous equation of zero degree, zero degree का ही होमोजीनियस इक्वेशन है। चेक हो गया, प्रूफ हो गया, ठीक है। अब होमोजीनियस हो गया तब क्या करेंगे, जैसा कि पहले वाले इसमें हमने बताया था कि अब ये इसको रब कर देंगे, रब मतलब इरेज ना कर देना तुम। अब यहीं से स्टार्ट करते हैं, क्या करेंगे, लेट वाई बराबर क्या रखेंगे, v x, v is not constant, v is the function of x. तो जब इसको हम डिफ्रेंशिएट करेंगे d y by d x, तो फर्स्ट फंक्शन एक्स का वन हो गया, प्लस सेकेंड फंक्शन we का क्या हो जाएगा, d v by d x. उठा के क्वेश्चन नंबर टू में रख दो, putting this value, putting this value in equation two रखो यहाँ पर, तो क्या आएगा, d y by d x is equal to, आपने एक वाई को we x माना है, ध्यान रखिएगा, अच्छा एक्स को वी वाई मान लें, नहीं ठीक है, वाई को we x, x को वी वाई मान सकते हैं क्या? अगर एक्स को उल्टा एक में थोड़ा सा एक मिनट रुकिएगा, अगर मैं वाई को we x मानता हूँ ना तो एक लफड़ा हमें दिख रहा है, दिख ये रहा है कि ये वैल्यू, अरे ठीक है रखिए, एक्स को वी वाई मानना चाहते हैं मानो, देखो अगर गलत, अगर गड़बड़ होगा तो हटाएंगे फिर इसको हम, करिए इसको minus one plus e to power, ये क्या आएगा, एक्स अपान वी एक्स आएगा ना, तो वन अपान वी हो जाएगा ना। नहीं हमने क्या कहा, हम इसीलिए थोड़ा सा रुक रहे थे, तो हम एक्स को वी वाई मान ले रहे हैं, चलेगा। हम जानबूझ के यहाँ पर इसको रब करेंगे, क्यों नहीं मान रहे हैं भाई, क्योंकि ये वन अपान वी गड़बड़ कर रहा था ना, तो हम एक्स को क्या मानेंगे, वी वाई, एक्स को मानेंगे वी वाई, लेकिन डिफ्रेंसिएशन तो एक्स के रेस्पेक्ट में करना पड़ेगा ना, तो इसको फिलहाल तो अब अगर एक्स के रेस्पेक्ट में करें तो उल्टा हो जाएगा, तो इसको करेंगे डिफ्रेंशिएट वाई के, d x by d y is equal to, ये क्या आएगा, v plus y d v by d y, सब उल्टा पुल्टा हो गया। तो इसको भी पलट न दें, बाद में पलट देंगे। जान हम केवल एक चीज़ देख रहे हैं, ये लफड़ा कर रहा है इसलिए हम मान रहे हैं, हाँ वो उल्टा पुल्टा इसको कर देंगे। तो यहाँ से d y by d x की वैल्यू क्या होगी, ये रुकिएगा, इसको पलट दो उठा करके, वरना दिक्कत आएगी ना, अगर इसको, अगर ये वैल्यू यहाँ उल्टा लिख देंगे तो दिक्कत आएगी। हम इसको पलट रहे हैं, या रख दो उठ-, उठ-, उठा करके यहाँ से रखिए, यहाँ पर इसको पलट दीजिए उठा करके। बाई इक्वेशन थ्री टू क्या आएगा, इसको पलटो तो d x by d y की वैल्यू क्या आएगी, उल-, ये ऊपर जाएगा ना, e to power x upon y one minus x upon y, हाँ आ जाएगा minus upon minus one plus e to power x upon y, रखो वैल्यू उठा करके। तो जहाँ पर d x by d y वहाँ क्या लिखेंगे, ये लिखेंगे v plus y d v by d y is equal to, आप एक्स को वी वाई लिख रहे हो, ये ध्यान रखिएगा, तो आएगा माइनस का, ये क्या आएगा, ई टू पावर we आएगा ना, और यहाँ क्या आएगा वन माइनस वी अपान में क्या आएगा one plus e to power v. तो यहाँ से जब y d v by d y निकालोगे तो आएगा minus e to power v bracket में one minus v upon one plus e to power v minus v. जरा यहाँ तक पहुँचिए, इसको जरा इधर ही ओपन हो जाएगा क्या, y d v by d y is equal to, देखो मैं माइनस ब्रैकेट खोला एलसीएम ले रहा हूँ, तो क्या आएगा minus e to power v plus v e to power v, ये एलसीएम हो गया, माइनस we और minus v e to power v upon one plus e to power v, कुछ कटेगा पिटेगा, ये कट जाएगा, ये कट गया, क्या हो जाएगा देखिए y D v by d y is equal to minus common ले लो तो आएगा v plus e to power v upon one plus e to power v। ये पूरा v का फंक्शन इधर ले आओ तो क्या आएगा, one plus e to power v upon v plus e to power v d v के साथ आ गया और माइनस का डी वाई अपान वाई, दोनों तरफ इंटीग्रेट कर दो। माइनस ठीक आ रहा है ना, गलत तो नहीं आ रहा है? हाँ आ रहा है। अब आपको कुछ दिख रहा है इधर का Integration, कुछ समझ में आ रहा है? इधर का कुछ दिख रहा है? अगर डिनोमिनेटर, अगर इसको टी मान लो तो इसका डी बाई डी एक्स ऊपर प्रेजेंट है डिफ्रेंसिएशन, तो इसको टी मान लीजिए, हम मान नहीं रहे, डायरेक्ट कर रहे हैं, तो इसका इंटीग्रल क्या हो जाएगा, इसका हो जाएगा log v plus e to power v, इसका क्या हो जाएगा माइनस लॉग वाई। अब सब लॉग है तो लॉग सी भी यहाँ लिखा रहने दो, इसको इधर ले आओ तो आएगा log v plus e to power v in, ये प्लस में आएगा ना तो इंटू वाई हो जाएगा is equal to log c, log log हट जाएगा तो आएगा v plus e to power v into y is equal to c। V की वैल्यू क्या है, x को वी वाई माना था ना, तो v की वैल्यू क्या है, तो ये हो जाएगा x upon y plus e to power x upon y और into y is equal to c। अब चाहो तो वाई एलसीएम ले लो, वाई वाई कैंसिल हो जाएगा, या वाई का ब्रैकेट खोल दो, जो भी आप सोचो, तो आएगा x plus y e to power x upon y is equal to c। तो दिस इज योर आंसर, ठीक है, तो ये आपका आंसर होगा, नोट कर लीजिए। देखिए जब हम y को we x मानते हैं, देखिए ध्यान से, तो यानी y को हम x का फंक्शन मानते हैं, y को हम x का फंक्शन मानते हैं तो v भी x का फंक्शन होता है, तो v भी x के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट होता है। लेकिन जब x को vy मानते हैं तो हम x को y का फंक्शन मानते हैं, दोनों हम मान सकते हैं, शर्त केवल इंटीग्रेबल होना चाहिए, लेकिन बस केवल वो x अपान वाई जो लफड़े वाला था उसी की वजह से मानना पड़ा। इसका जो एलेवेंथ क्वेश्चन है वो अपने आप कर लेंगे, पिछले एक्सरसाइज में आप कर चुके हैं। X plus y upon x minus y करेंगे पूरा, हमको लगता है पिछला जो क्लास था उसमें एक क्वेश्चन था, आ, कौन सा था, स्टार्टिंग में कहीं है क्वेश्चन, ये क्वेश्चन नंबर थर्ड लगभग ऐसा ही है, केवल अंतर ही आएगा जब इसको इंटीग्रेट करके फाइनल रिजल्ट निकालोगे तो कांस्टेंट आएगा ना, तो कांस्टेंट निकालने के लिए उन्होंने एक कंडीशन दी है कि x का मान रखो वन और y का मान रखो वन, तो कांस्टेंट की वैल्यू निकल आएगी, तो Solution कैसा हो जाएगा, वो पर्टिकुलर Solution हो जाएगा। कहते हैं ना पर्टिकुलरली आपके लिए बनाया है, ये जनरली सबके लिए बनाया है, तो जहाँ पर c रहता है वो जनरल इक्वेशन होता है, जनरल Solution होता है, और जहाँ पर c की एक पर्टिकुलर वैल्यू हो जाती है तो हो जाता है पर्टिकुलर इक्वेशन, ठीक है। तो अब क्वेश्चन नंबर बात करते हैं ट्वेल्व की, एलेवेंथ अपने आप करिएगा, ट्वेल्थ की बात करते हैं, रैंडमली बात किए ले रहे हैं, एक्सरसाइज खत्म। X square d y X square d y plus x y plus y square plus x y plus y square d x is equal to zero. देखिए जब भी Differential Equation आएगा 99.9% उसमें लिखा नहीं होगा कि किस तरीके से सॉल्व करना है, कि होमोजीनियस है, वेरिएबल सेपरेबल है, ना कुछ नहीं लिखा होगा। आप देख रहे हो कि y के फंक्शन को अलग नहीं किया जा सकता dy के साथ, तो ये हो वेरिएबल सेपरेबल तो है नहीं। कोई ग्रुप एक साथ लिखा हो तो हमने क्या कहा था कि वो, अ, वेरिएबल सेपरेबल के रूप में हम उसको चेंज कर सकते हैं, वो भी ऐसा नहीं है। तो अब पहले डी एक्स निकालिए, तो यानी कि इसको लिख सकते हैं x square d y is equal to minus x y plus y square d x. D x को इधर ले आओ तो ये क्या बन जाएगा, d y by d x is equal to minus x y plus y square upon x square. क्या इसको होमोजीनियस प्रूफ कर लेंगे? प्रूफ कर लेंगे? एग्जामिनेशन प्रूफ करना पड़ेगा आपको देखने के लिए। ये टर्म कितने डिग्री का है, दो, ये दो, ये दो, सबकी दो डिग्री है, इसलिए होमोजीनियस है। अच्छा, दो डिग्री अपान दो डिग्री तो जीरो डिग्री अपने आप आ जाएगा, यानी होमोजीनियस ये हुआ। तो यानी कि ये होमोजीनियस है, लेकिन आपने चेक किया पहले, तो आप क्या मानेंगे, लेट y बराबर we x, यानी हमने y को x का फंक्शन लिया, तो यहाँ से dy by D x की वैल्यू क्या निकलेगी, d y by d x, first function x का वन प्लस सेकेंड फंक्शन v का d v by d x. Y को we x मान लिया, d y by d x निकाल लिया, रख दिया, इसके बाद Differential Equation का काम खत्म, Integration काम शुरू हो गया। रखो उठा करके, तो आएगा v plus x d v by d x is equal to minus x, y को v x plus y square, v square x square upon x square, ऊपर नीचे से एक्स स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा ना, तो क्या आएगा v plus x d v by d x is equal to, bracket खोल दो, माइनस वी माइनस का वी स्क्वायर, है ना, ये माइनस वी उधर ले जाएं, ये माइनस का वी उधर जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा, x d v by d x is equal to minus common ले लो, आएगा v square plus two v. अब इस वी के फंक्शन को डी वी के साथ ले आओ, तो आएगा d v upon v square plus two v is equal to minus d x upon x. अब मैं एक सेकेंड के लिए इसको रोक रहा हूँ, आप इसको इंटीग्रेट करो, फिर अपना दिमाग हम लगाते हैं। ये डी एक्स लिखा हुआ है गंदा गंदा, नोट करिए जरा।
हमने आपको एक मिनट का समय दिया था, दिख रहा है आपको कैसे लगाएंगे इसको? अरे यार पार्शियल फ्रैक्शन करोगे, इतना खतरनाक चीज़ करोगे, हैं? नहीं पार्शियल फ्रैक्शन हम मानेंगे नहीं या नहीं करना पार्शियल फ्रैक्शन। चलो पार्शियल पहले v upon v v plus one करो, फिर a upon v plus b upon कितना आपको याद है परफेक्ट स्क्वायर बनाने वाला वन अपान ए एक्स वो लगाइए ना, वो ठीक है, पार्शियल फ्रैक्शन हो जाएगा। इसको क्या लिख सकते हैं, इसको v plus one का होल स्क्वायर लिख सकते हैं, लेकिन जब v plus one का होल स्क्वायर करेंगे तो क्या यही रिजल्ट आएगा? नहीं आएगा ना, तो यानी माइनस वन करना पड़ेगा और अब इंटीग्रेट करेंगे और इसमें माइनस का डी एक्स अपान एक्स। देखो ये फार्मूला कौन सा दिख रहा है, one upon x square minus a square. हमें फार्मूला दिख रहा है यहाँ पर वन अपान इंट्री, सॉरी इंटीग्रल यहाँ थोड़े लगेगा, integral one upon x square minus a square का इंटीग्रल क्या होता है, one upon two a log x minus a upon, देखो लॉग में मॉड लगता है, जहाँ हम ना लगाएं लगा लिया करिए, तो यानी कि ए, ए यहाँ पर वन है और एक्स यहाँ पर क्या है, we plus one है, ठीक है। तो one upon two log x बोले तो v plus one minus one upon v plus one plus one is equal to minus का ये आएगा लॉग एक्स, पूरी लॉग फैमिली है तो यहाँ पर लिखेंगे लॉग सी, है ना। अच्छा ये तो कट गया, इस टू को हटा दें, कहाँ जाएगा ये, ये अरे रूट में दिक्कत करेगा ना, इसको टू को इधर ले जाओ, ठीक है, अंडर रूट का है करें दिक्कत करेगा ना, अरे ठीक है काहे का स्क्वायर करेंगे तो आएगा लॉग, ये क्या आएगा v upon v plus one आएगा और v plus two आएगा और ये क्या आ जाएगा प्लस का टू लॉग एक्स आ जाएगा ना, बराबर इसको लॉग सी स्क्वायर लिख सकते हैं, बाद में हटा देंगे हम। ये टू कहाँ जाएगा, ये टू हटेगा, इसकी पावर में आएगा, इसका इसका मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो आ जाएगा log v upon v plus two multiplied by x square और बराबर ये क्या हो जाएगा लॉग का सी डैश मान लो। सी बड़ा मतलब कांस्टेंट बेचारा दो कौड़ी का होता है, कोई सी मानो लॉग सी मानो, हमारी कोई औकात नहीं। औकात कब आती है, जब वैल्यू कंडीशन दी होती तब ये इसकी एक पर्टिकुलर वैल्यू निकलती है। अब लॉग हटा दो तो v upon v plus two into x square बराबर सी डैश। अब v की वैल्यू क्या है, y by x है, रख दो। तो जब v की वैल्यू आप रखोगे यहाँ पर, कैलकुलेशन मिस्टेक ना हो, देखिए हमसे बहुत ये, ये दिक्कत हो जाती है, बोला कहाँ दिमाग कहाँ चलता है। तो y v को रखेंगे y by x upon y by x plus two into x square बराबर सी डैश। एक्स एलसीएम लिया यहाँ पर, यहाँ लिखा रहने दो, तो आएगा y plus two x by x into x square is equal to c dash. ये एक्स एक्स कट जाएगा तो आएगा वाई एक्स स्क्वायर बराबर c dash y plus two x. This is your answer. और कोई फॉर्मेट कंडीशन नहीं दी है क्या? कोई कंडीशन दी है? कौन सा क्वेश्चन नंबर है ये? बारहवां। कंडीशन दी हुई है, पहले इसको पहुंचिए आप, क्वेश्चन नंबर वन डालो इसको, फिर कंडीशन लगी। अच्छा, कंडीशन देने पे लॉग सी लिखो चाहे ना लिखो, कोई फर्क नहीं पड़ता,
पार्शियल फ्रैक्शन दिया थोड़ा चेंज
नहीं थोड़ा नहीं चेंज होगा, पार्शियल फ्रैक्शन में भी यही आएगा।
मतलब उसमें लॉग
देखो यहाँ पर जो कंडीशन गिवन है, given x is equal to one when y is equal to one, तो कहाँ रखोगे? इक्वेशन वन में रख दो, तो in equation one, putting in equation one, putting in equation रखो, एक्स को वन, ये क्या आएगा one is equal to c dash, ये आएगा वाई बोले तो वन प्लस टू, तो सी डैश की वैल्यू क्या आ जाएगी one by three, c dash आया, सी डैश को फिर वहीं रख दो, तो बाई इक्वेशन वन Solution क्या आ जाएगा x square y is equal to y plus two x upon three, यही छोड़ दो या थ्री को इधर ले आओ, तो three, three x y x square y बराबर y plus two x, this is your answer. ये जनरल Solution है या पर्टिकुलर? ये पर्टिकुलर Solution है, ठीक है। क्यों पर्टिकुलर समझ में आ गया? नोट करिए। <clears throat> यहाँ तक आप पहुँच गए होंगे ना। सुनिए, सबसे पहले आप <clears throat> क्या सोचेंगे? वेरिएबल आर सेपरेबल, तो आप कहेंगे आप नहीं सोचेंगे, क्योंकि इस एक्सरसाइज में वेरिएबल आर सेपरेबल पूछना मतलब मूर्खता। तो होमोजीनियस की एक्सरसाइज है तो कहाँ से मिलेगा, लेकिन बोर्ड एग्जाम की हम बात कर रहे हैं। फिर आप डिग्री y को we x मान, y को सॉरी x को लैम्डा एक्स और y को लैम्डा वाई मान के रखेंगे तो ये होमोजीनियस दिख रहा है कैसे? इधर देखिए, ये वन डिग्री, ये जीरो डिग्री, इसका काम ही खत्म हो गया। ये वन डिग्री, ये वन डिग्री, सभी टर्म कितने डिग्री के हैं? वन डिग्री के हैं, ठीक है। तो ये होमोजीनियस हो गया। Y को क्या रख दिया आपने? We x, तो d y by d x क्या हो जाएगा? V plus x d v by d x, उठा के रखो यहाँ पर, तो v plus x d v by d x minus x हो गया, ये साइन स्क्वायर we हो गया, माइनस का v x upon x, x common लेके काट देंगे, ब्रैकेट खोल दीजिएगा, तो ये आ जाएगा आपका minus sine square v plus का वी, और ये इधर का जो वी है और इधर का we cancel हो जाएगा, तो आ जाएगा x d v by d x बराबर साइन स्क्वायर we. अब हमको लगता है आपको वेरिएबल आर सेपरेबल दिख रहा होगा, लगा दो इसको, क्या करेंगे इसमें, साइन स्क्वायर we इधर ले आओ, तो d v upon साइन स्क्वायर we बराबर minus d x upon x, ये आपका कॉसेक स्क्वायर we हो गया। Cosec square v d v is equal to minus d x by x integral. Cosec square v का इंटीग्रल क्या होता है, हैं? Minus cot v, minus cot v बराबर minus log x plus c. काय के लिए आप लॉग सी लिखोगे, और वैसे भी नहीं लिखेंगे हम क्योंकि कंडीशन गिवन है, अपने आप सी अपने हिसाब से निकलेगा। इसको ही क्वेश्चन नंबर डाल दो, अ, एक मिनट, y का मान रख दो, v का मान, v की वैल्यू क्या होगी, y अपान x, तो माइनस का cot y upon x is equal to minus का log x plus c, ये क्वेश्चन नंबर टू हो गया। इस Solution का नाम क्या होगा, it is a particular Solution, ये जनरल Solution है, ठीक है। आपको जो कंडीशन गिवन है, क्या गिवन है, x is equal to one और y is equal to pi by four, कहाँ रखेंगे, बाई इक्वेशन टू रख दो उठा करके, तो माइनस लॉग क्या लिख रहा हूँ, cot pi by four minus log one mod plus c, log one की वैल्यू क्या होती है, जीरो, तो सी बराबर क्या आ गया, माइनस वन, उठा कर रख दो। Putting this value in equation one, putting c in equation one रखो, तो minus cot y by x minus log x plus minus one, minus हटा दो प्लस कर दो, यही आंसर हो गया। यहीं पे आप छोड़ दीजिए उठा करके, क्योंकि कोई अमेंडमेंट करने से कोई मतलब नहीं है। कॉट जाएगा उधर, कॉट इनवर्स लॉग का है, एडजस्ट करेगा, बोले हमारी अपनी औकात नहीं है क्या, लॉग कहेगा हम ई टू पावर लिखेंगे, बोले अच्छा अपना काम करो, नोट करिए इसको। अच्छा फोर्टीन्थ क्वेश्चन बिल्कुल सिमिलर है, y को we x मानोगे तो अपने आप ये इंटीग्रेबल हो जाएगा ना। फिफ्टींथ लगाओ जरा, ये हमने <clears throat> डी आर डी एक्स निकाल लिया है ना, two x y plus y square minus two x square d r d x, homogeneous check कर लेंगे ना। अच्छा बिना चेक किए अगर केवल देखें तो आप सभी कितने टर्म के हैं, ये भी दो डिग्री का, ये भी दो डिग्री का, ये भी दो डिग्री का, इंडिविजुअल चेक कर लेते हैं तो ये होमोजीनियस हो जाएगा। पुटिंग क्या करेंगे, y बराबर we x रखेंगे और d y by d x की वैल्यू क्या होगी, v plus x d v by d x, बस हो गया काम। By equation one, putting in one, तो बाई इक्वेशन वन रख दो उठा करके, ये क्या हो जाएगा, v plus x d v by d x is equal to two x, y को रखा आपने v x plus v square x square upon two x square, ऊपर नीचे से एक्स स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा तो v को उधर ले आओ तो आएगा x d v by d x is equal to, ये क्या बचेगा, ये बचेगा two v plus v square upon two minus का v।
टू एलसीएम ले लो तो आएगा x d v by d x is equal to two v plus का वी स्क्वायर माइनस का टू वी अपान टू, ये टू we to we cut गया, अब हो गया काम खत्म। वी स्क्वायर इधर ले आओ तो वी स्क्वायर, अब टू बेचारा कहाँ वहाँ अकेला डी एक्स के साथ, अच्छा ले जाओ, V square d v अपान में आ जाएगा ना, d v upon v square, d v upon v square is equal to minus का one upon two x d x, बस हो गया काम खत्म। अब वन अपान वी स्क्वायर को लॉग वी स्क्वायर ले सकते हैं, अच्छा
क्या नहीं।
<laughs> बता रहे हैं, हाँ लॉग वी स्क्वायर लिख सकते हैं भाई साहब, कहाँ हो। ये आपका है वी की power minus two d v लिखेंगे और ये माइनस का one upon two log x लिखेंगे। ऐसा करो ये टू को, अरे ठीक है, प्लस सी लिखा रहने दो। इसका इंटीग्रल क्या होगा, v की power minus one upon minus one is equal to minus one upon two log x plus c, यानी minus one upon v is equal to minus one upon two log x plus c, यानी कि माइनस एक्स, वी की वैल्यू क्या है और वन अपान वी की वैल्यू क्या होगा, एक्स अपान वाई, तो x upon y is equal to minus one upon two log x plus c. ठीक है, वैसे तो हम माइनस को हटा देते, लेकिन चूंकि सी की वैल्यू निकालने के लिए कंडीशन दी हुई है तो कंडीशन लगा देते हैं, तब देखा जाएगा। तो गिवन डिनोट कर लिया ना, गिवन कंडीशन क्या है,
Y equals to two and x equals to one.
गिवन है y is equal to two, कहाँ दिया हुआ है y is equal to two, given है y is equal to two and x is equal to one, तो y इक्वेशन टू रख दो, y को टू रख दो, x को वन रख दो, तो क्या आएगा माइनस वन अपान टू, ये लॉग वन जीरो हो जाएगा, पूरा स्टेप जीरो हो गया, तो is equal to c, c की वैल्यू क्या आ गई, रख दो उठा करके इक्वेशन टू में, putting this value in equation number two, तो आएगा minus x upon y is equal to minus one upon two log x minus one upon two, minus हट जाएगा हर तरफ से, तो x इज इक्वल टू, अच्छा टू एलसीएम ले लो, तो आएगा two x is equal to y log x plus y, तो this is your answer. Calculation देख लीजिएगा, इसे गलत है नहीं, नोट करिए। ये सिक्सटीन का क्वेश्चन इंग्लिश में क्या लिखा हुआ है, ये एक समघातीय नहीं, हमारे हिंदी लिखा हुआ है, हल करने के लिए इनमें कौन सा प्रतिस्थापन किया जाता है, क्या लिखा हुआ है, बोलिए इंग्लिश में क्या लिखा है भाई।
A homogeneous differential Equation of form dy by dx
D Y by D X, हाँ जो लिखा वो पढ़ो।
dx by dy dx by dy equals to h x by y can be solved by making the substitution.
hmm. ये कह रहे हैं कि भाई ये, ये एक क्वेश्चन दिया है, होमोजीनियस है तो दिख रहा है आपको, क्योंकि एक्स अपान वाई को अगर आप लैम्डा एक्स और लैम्डा वाई करोगे तो लैम्डा की पावर जीरो हो जाएगी, है ना। तो कह रहे हैं कि वाई बराबर वी एक्स, वाई बराबर वी एक्स, वी बराबर वाई एक्स, वी बराबर वाई एक्स, एक्स बराबर वी वाई, एक्स बराबर वी वाई और एक्स बराबर वी, इन चारों में से कौन सा सब्स्टिट्यूशन आप करेंगे। देखिए दो चीजें हैं, इधर देखिए, वैसे तो हम इसको पलट दें उठा करके तो d y by d x बराबर एच वाई अपन एक्स हो जाएगा, तो हम वाई को वी एक्स रख देंगे। लेकिन अगर एज इट इज देखें तो इसको किसके रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट किया गया है, वाई के रेस्पेक्ट में, तो आपको एक्स को वाई का फंक्शन मानना पड़ेगा। तो आप यहाँ क्या एज्यूम करेंगे कि let x is equal to v y is the correct substitution. इतना ही आंसर नहीं चाहते हैं वो, वो फिर उसका आंसर भी चाहते हैं, दिया नहीं उन्होंने। अच्छा आप रख करके देखो आंसर, उन्होंने कहा नहीं ऐसा है, एक मिनट आपको लिए लिखेंगे कि क्योंकि ये y के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट है इसलिए हम x को y का फंक्शन मानेंगे, ये करेक्ट सब्स्टिट्यूशन है। अभी पिछले क्वेश्चन में एक में हुआ भी था। अब इसको हम अगर सॉल्व करना चाहें तो क्या होगा, इसको किसके रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करेंगे, y के, तो क्या आएगा d x by d y is equal to first function y का one plus y into d v by d y, y के करेंगे ना, उठा के यहाँ रख दो by equation one, so by equation one रखो यहाँ पर, तो क्या हो जाएगा v plus y d v by d y is equal to h, x को रखा आपने वी वाई तो एच वी बचेगा। तो देखिए ध्यान से, ये वी को हटाया और यहाँ पर माइनस लगा दिया, तो ये क्या हो गया आपका <clears throat> y d v y, हाँ वो कहा नहीं गया लेकिन हम सब्स्टिट्यूशन करके देख दिखा दें हो रहा नहीं हो रहा है। यहाँ से v कॉमन लिया, ऐसा पूछा नहीं गया उन्होंने, यही लिखा केवल। लेकिन आप अगर यही आंसर लिखोगे तो आपको रीजन लिखना पड़ेगा ना, because here we are differentiating with respect to y, तो जिसके रेस्पेक्ट में करते हैं वो इंडिपेंडेंट फंक्शन होता है और जिसको करते हैं वो, तो हम वाई एक्स को वाई के रेस्पेक्ट का फंक्शन मान के एज्यूम करेंगे। तो देखिए एच को लिखा रहने दो या इधर ही लिया उठा करके, तो ये आ जाएगा d v upon v is equal to h minus one, तो ये आएगा d y upon y, integrate कर दोगे तो इसका क्या हो जाएगा log v is equal to h minus one log y plus c, v का मान रख दो, आंसर आ गया। ठीक है, क्योंकि कोई कंडीशन तो दी नहीं गई है, वैसे तो पूछ भी नहीं रहे ये Differential Equation क्या होगा, लेकिन आप चाहो तो ये कर सकते हो। ठीक है, सेवनटीन्थ में चार Differential Equation लिखे हैं, जरा देखिए फर्स्ट में क्या दिखा, six x plus six y plus five घुस गया फाइव, तो फाइव तो कांस्टेंट हो गया, यानी ये होमोजेनियस नहीं है। सेकंड में एक्स वाई है यानी दो डिग्री का, और एक्स क्यूब तीन डिग्री का नहीं है, इसमें x cube x cube square नहीं है, तो जब तीनों नहीं है तो चौथा अपने आप है हो जाएगा, है नहीं, अगर नहीं भी होगा तो तीन नहीं है तो चौथा अपने आप सेम हो जाएगा, तो वो सेम हो जाएगा, है तो ये चौथा हो जाएगा। लेकिन चौथा सेम है तो सेम करके उसको सॉल्व भी करना पड़ेगा ना, कहा नहीं उन्होंने, उन्होंने यही कहा कि ये है कि नहीं,
डिग्री सेम इसीलिए होगा।
हाँ हाँ डिग्री सेम है, हो गया Differential Equation. लेकिन वो ये तो नहीं कहा सॉल्व करो, लेकिन सॉल्व कर लो, क्या नुकसान हुआ जा रहा है, अरे क्या नुकसान हुआ जा रहा है भाई, नुकसान हो जाए तो, तो अरे दादा नुकसान हो गया हमारा, तो वैल्यू रख देते हैं, तो क्या हो जाएगा ये, ये हो जाएगा y square d x plus x square minus x y minus y square d y बराबर ज़ीरो। ये चौथा ऑप्शन है, यही सही है क्योंकि इसके सभी डिग्री कैसी हैं। तो यहाँ से हम डी आर एक्स निकालेंगे, d y by d x, तो आएगा minus y square upon x square minus x y plus, अब ज़रा शॉर्ट में इसको लगाते हैं, वाई को वी एक्स, वाई को लैम्डा वाई, एक्स को लैम्डा एक्स रख करके देखोगे तो होमोजीनियस आ जाएगा। वाई को वी एक्स रखोगे तो ये क्या हो जाएगा, v plus x d v by d x is equal to minus y square बोले तो lambda square x square upon x square minus lambda x square plus lambda, हाँ अरे वो लैम्डा तुम लोग गड़बड़ की वी है ना, वो lambda v square x square, v x square, ये आएगा v square x square, x square x square cancel हो जाएगा, तो आएगा v plus lambda d v by d x is equal to minus का v square upon v square minus v plus one. ये v हटाओ, ये माइनस वन कर दो, एलसीएम लेके सॉल्व करो अपने आप, समझ में बात नहीं आई? तो ये आपका ये माइनस वी, सॉरी एलसीएम लेके सॉल्व करिए, इसको आप अपने आप करिए। क्वेश्चन में दिया नहीं गया सॉल्व करिए, उन्होंने ये कहा होमोजीनियस पहचानो। अब जब पहचान ही लिया है तो आखिर उनको थोड़ा और सम्मान दे दो, आइए भाई साहब आपकी खातिरदारी भी कर दें, बस ठीक है, इसको लगा लीजिएगा, ओके।